Hello friends, welcome back my YouTube channel solutionbyamit. आपका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel clear concept clear exam. तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं pharmaceuticalchemistry, जो inorganic केमिस्ट्री और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की सीरीज है। तो पहला चैप्टर है हमारा टॉपिकल एजेंट। टॉपिकल एजेंट में क्या-क्या पढ़ना है ये देख लीजिए। टॉपिकल एजेंट क्या होते हैं तो पहले definition देख लेते हैं। Topical agent are used locally, ठीक है, और the compounds which are act locally on the body surface, body surface पे होता है, लोकली होता है, लाइक स्किन, म्यूकस मेम्ब्रेन। तो स्किन पे और म्यूकस मेम्ब्रेन पे ये यूज किया जाता है। इसके बाद देखिए, where the medicine is applied on the area being treated, या दूसरी तरह से इसको कैसे यूज कर सकते हैं, उस एरिया पे जहाँ इसका हमें ट्रीटमेंट करना है। यहाँ जो स्किन के ऊपर कहीं कोई घाव है या जहाँ पर हमें इसको अप्लाई करना है, कोई वुंड हो गया है, तो वहाँ पे हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड नंबर पे देखिए क्या कह रहा है, it can also be used to nourish the skin and protect it from harm. तो इसको हम लोग नरिश कर सकते हैं स्किन से, ठीक है। स्किन से नरिश कैसे कर सकते हैं, इसमें कुछ ऐसे एजेंट हम ऐड कर सकते हैं, जैसे विटामिन ई हो गया या विटामिन हो गए जो स्किन के लिए बहुत ज़्यादा, अ, अच्छे होते हैं, तो वो हम लोग इसमें ऐड करके टॉपिकल एजेंट को ऐसे नरिशमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। और क्या कह रहा है, प्रोटेक्ट इट फ्रॉम हार्म, और उसको नुकसान से पहुंच-, बचा सकते हैं। जैसे हार्मफुल आपकी रेज हो गई तो वो भी ये स्किन विटामिन ई जो है वो प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं। इसके बाद इसका एग्जाम्पल देख लीजिए। एग्जाम्पल में क्या है, आपका क्रीम हो गया, ऑइंटमेंट हो गया और लोशन हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई। तो ये आपने यूज़ किया होगा, अप्लाई किया होगा, तो इनको हम टॉपिकल एजेंट की कैटेगरी में रखते हैं। और आपको क्या पढ़ना है, जो फर्स्ट ईयर का सिलेबस इस बार है उसमें कौन-कौन से केमिकल्स हैं जो आपको पढ़ना है। तो पहले देखिए सिल्वर नाइट्रेट है, ए जी एन ओ थ्री, दूसरा है आयोनिक सिल्वर यानी ए जी पॉजिटिव आयन है, क्लोरहेक्सिडिन ग्लूकोनेट ये, hydrogen peroxide H two O two, boric acid, calcium hypochlorite जिसको हम ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं, और आपका पोटेशियम परमैंगनेट। तो ये सात केमिकल्स हैं, ये आपको इनके मॉलिक्यूलर वेट के साथ हमने यहाँ पर दिखाया है, जिससे आप स्क्रीनशॉट लेकर के याद कर सकते हैं। इनको मॉलिक्यूलर वेट केमिकल फार्मूला के साथ याद कर लीजिएगा। तो नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए take yourself and your family. Thank you.